अब आप सोच रहोंगे मैं सुभा सुभा हाइवे पर क्या कर रहा हूं तो दोस्तो मैं निकल पड़ा हूँ एक आजब गजब टूर पर और इस व्लोग में आपको दिखाने वाला हूँ दिल लिटू कोड़ वार बाय रोड ये ट्रिप होने वाला है 300 किलो मिटर बंसाइड यानि कि आना जाना 600 किलो मिटर ये एक बिजनेस ट्रिप है तो मैंने सोचा कि आपको भी ये व्लोग दिखा दिया जाए अब मैं बाइक से जा रहा हूं दिल लिटू कोड़ दूर आप देख रहे हो जैसे कि हाइवे पर मैं खड़ा हूँ सुभा छे बजे मैं निकला था अब बच चुए हैं नो और अभी बी दो तीन घंटे का रास्ता Skillshare सुभाज्य बजे मैं निकला था तो अंधेरा वहुत तो मैंने वीडियो नहीं बनाई और अभी सुक्राइब सुछा कि और दीडियो का अथी डिश्व जाए मैं शुर्शन और जो लोग मेरे चैनल प आपको दिखाता हूँ रोड का सीन थोड़ा सा मैं चलता हूँ आगे किया इस सुवे का सीन है यह रोड का और सामने गर्नेगी के टाई हो दिया और यह हाई गया और मैं अपनी बाइक तो दिखाना भूलिया यह देखे गाइस गुलेट से मैं टूर कर रहा हूं 300 किलोमेटर को इसवां दो चलिया मैं कर देता हूं अपने मोबाईल को हैंग और आपको दिखाता हूं साइघ सफ़ट अगे का सफ़र् सो गाइस स्टार्ट करते हैं आगे का सफर मैं रडियू हूँ बाइक डराइव के लिए तो देखते रही है आगे क्या होता तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और कमेंट में जब बताए कि कैसा वीडियो आपको लग रहा है सो गाइस बढ़ते हैं आगे मिलते हैं थोड़ी दिर बाद तो गाइस बढ़ते हैं अगे करिये सफर का इंजोए देखे गाइस कितना सुहाना और मौसम हो रहा है अपर शिवा का नजारा घॉंग का खेत होगा और सामने से आरेट रहोगा बहुत ही अच्छा लगता है जब सामने में रोड़ हो और हाइवे हो हाइवे पर हम देखके हैं सब दीचीजों को और एक्स्पियेंस कर देखके हैं करने करने का लोगा है अगर फ्रेंट सुबा से चल गा हूं तो अभी मैं फिलाल ढूंदे हूं कोई थीप ठाक होटल जहां में बैठके थोड़ी सी चाय किये सेखिए और थोड़ा सा रश्ट करके तो में आगे बहुत है कि हमने लेणा है लोज कि हम चलते हैं लेफ्ट और फकटे हाई जावारते है किमलें आपको जाते। दोस्ता आपको दिखाता रहे घगा तो मैंने बाइक उठाई और चल दिया और बाइक उठाकर मैं जा रहो हूं बिल्ली टी कोड़ और उसके आगे भी मुझे जाना है तो मेरा दिखाता रहूंगा कहां जाना है अभी मैं बताऊंगा नहीं कि कहांगा मैं जाने वालों इस रोग के अंदर आप सभी के लिए है य तो बहुत जादा मैंनफ कर रहा है बॉक्स के लिए आपके लिए बहने सीन्स के लिए प्लिए गैफ कोई होटल मिल्सा तो रुकते तक के लिए बरे रहे हैं वीडियो के और टेरीजि को ऐए आन्गेंगे वीडियो को ओर्ण भी तक अन्ट को दूभी तक तो मिला नहीं हम और फिर चाई पीके आगे जाएंगे यह थोड़ा गहांग वाला इलाका है और बहुत खराब है कि मैं एक्चली हाइवे मिजे मिला ही नहीं और में अंदर अंदर आगया बाए मैं पारा था तो मुझे अंदर अंदर के लास्ता मिला अब मैं वेट कर रहो हो हो फोड़ का फेटल का वेटल मिल जाए और अब अब जाए चाय पीते हुए वह और से बात करूँगा गाईस यहाँ चाय की तपरी है यहाँ पर हम चाय पीए तो जब वह पर चाय नहीं थी जब वह पर बूचे नहीं दिखिए तो मैंने ऐसी पूश अब सब्सक्राइब करें जब कि मुझे अधुआ जाना ही नहीं है थोड़ा थोड़ा टाइम पास होता रहना चाहिए क्या के अकेले सफर कर रहा हूं कि अधिसे बात करें कुछ आप से बात अगरे कुछ फोटल पर रुके इंगे तब बाते गरें तो देखते है आगे का स तेखते हैं हम आपे कुछ चाय अगर मिलते है चाय नहीं आज ता अगर दोस्तों मिल गया है मुझे थोड़ा सा रेस्टोरेंट उसके बाद यहां से लगबग दो घंटे की दूरी पर है और बजच चुके है अभी पोने कोने दस पोने दस बोच गए और चाय पीके फिर हम आगे निकले की दो गंटे में अवर लगें उसके बाद देखते है क्या होता है इसादे हमारी तो मैं अभी फिलाल लगा दे ताँ वीडियो को टाम लेप्स पर अभी में रोका हूँ यह को एक चीज दिखी जो मैंने सौरो जोसी की व्लोग में देखी धी आइव तेंगिए हरी पुरा कि हरी पुरा है वो मैंने सोचा आपको भी दिखा दी कि वाटर स्टोरेग है वहीं लेवल पे तूरिस्ट इस्पोर्ट की तरह बनाया जा रहा है तो पूछता हूं भाईया से मैंने पूछा के वही हरी पूरा वाला है जो स्वारो जोसी के व्लोग में दिखाए गया था तो अभी बता रहे हैं कि विजनोर तक यह रास्ता ऐसे खराब बागी रास्ता सई देगा दस किलो मेटर और अमने ऐसी रास्ता देखना पड़ेगा तो गाइस मिलते हैं आगे कर लिया है हमने अपने अंदर कुछ चेंजिस लगा लिया है छोटा मास्क एंड गोगल्स बिकॉस आखों में बहुत ज्यादा मिटी जा रही थी गाइस मज़ा तो बहुत आ रहा है लेकिन एक और बंदा साथ होता हुँ ज्यादा मज़ा रहा था क्यूंकि अकेले बात्चीत करते हुए सफर निकल जाता है अब सुबह से गाड़ी चला रहा हुँ और अब बच चुके हैं लगबख साड़े दस बच चुके हैं और मैं चलना हुँ रोड पर अकेला लेकिन कोई बोर्यत नहीं होरी कोई थकान नहीं होरी और अच्छा एक्स्पिरियंस हो र सफर कर लेता था इस व्लॉग में भी मैं 300 कुछ किलोमेटर कवर करने वाला हूं वन साइड एंड तीन सो अधर साइड लगबख 600 किलोमेटर का यह मेरा व्लॉग रहेगा सो गैस बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है और आपको भी मजा आ रहोगा देखने में तो वीडियो को कर दो चुशे है कर दो यह देखो खुले खुले माहोल का खुला खुला नजारा एक तरफ खेत है हर्याली है और एक तरफ अधुनिक भारत का निर्मान सब्सक्राइब का निर्मान होता हुगा देख रहे होंगे बहुत ही स्वाना मौसम हो रहा है याइस ऐसे ही ब्लॉक्स में आपके लिए लाता रहूंगा बस आपके सपोर्ट की जरूरत है मैं आपको बहुत कुछ दिखाने वाला हुए मैं सिवट के रहना नहीं चाहता हूँ आप लोग के सपोर्ट से मैं आगे जा सकता हूँ और मुझे विश्वा से आप लोग तूरा सपोर्ट करेंगे और गाइस यह जो थोड़ा सा शेक ही हो रहा है वीडियो बिकॉस मैंने अपने मोबाइल होल्डर पर मोबाइल को हैंकिया हुए है और बुलेट गाड़ी है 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 यह दो चैसा आरा है बहुत ही जादा मसा आप बस रह गया है जिए गंटे गा रास्ता और और आई थिंक मैं लगबग लगबग बारा बज़े या सवा बारा बज़े तक पहुंच जाओंगा बारा बज़े पहुंचने के बाद मैंने होटल ले रखा है होटल लेने के बाद मैं वहाँ पर होटल के अंदर जाओंगा होटल में रेश्ट करूंगा नहूंगा फिर मेरी मेरी लगबग 3-4 बजय की इन है वह एक यह आदे घंट ता की मिटिक्आ हुने वालि यह मेरी वस प्रोजेक्ट देखना है वह पर हमें सिखस करना है वस ऑघने अपना साइड देखने के बाद उसके बाद हमें आइडिया हो जाएगा कि यहां पर क्या लगना है और जो भी आइटम होगी वह हमें बाद में मेजर्मेंट और इमेजिस हमें शेयर कर दिये जाएंगे तो उसको हम मैनुफेक्चर करेंगे है और आप करें डिल डन हो जाएंगे और आपके दोस्कों यह और मिल जाए है और गाइस लोग देख रहें जब बात करता हैं जो आखेंट रहें हैं और आज कर लोगों को पता ही है कि व्लॉगिंग का जाद ही सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले सारी वीडियो के नोटिफिकिशन आपको मिल जाएंगे और आपके भाई को भी थोड़ा सा व्यू और आपका सपोर्ट बिल जाएगा तो गाइस देखते हैं आगे कर आस्ता है है फुन दिल तो बेचारा ना जाने किस पे आएगा हसते गाते यहां से घुजर दुमिया की तू पर बनकर पीछे रहे जाएगा यह जमना यह कल क्या है किसमें जाना यह अद्धा तो बहुत सारे लोग और अधे यह जदेख रहे हैं तो तकान नहीं यह मुझे लग रहा था कैसे मैं करूंगा बेड़ तीन वार रूटेंगा तब मैं पहुंचूंगा लेकिन मैंने बिल्कुल भी रच्ट यहां पर हो गया एक्सिडेंट चाय पीने के लिए भी मैं इसलिए रुका था क्योंकि घर पे मैंने बोला था कि मैं आपको नो बजे फोन करूं लेकिन मैं लेट हो गया था पूने दस बजी मैंने घर पे फोन किया बाकी मैं कंटिनूस चल रहा हूं एक बार में वार रुका अजय को आपको मेरी मेरे अरह होगी तो आप वी इदिव को कर देना लाइक यह हमारा चोटा सा व्लोग आई होप आपको मेरी महनत नजर आ रही होगी तो आप वीडियो को कर देना लाइक मुझे लग रहा है मैंने बहुत ज्यादा वार बोल दे लाइक करो क्रमेंट करो सब्सक्राइक करो क्योंकि गाइस अभी है थोड़ा सा आदत नहीं है ना गाइस जैसे रूलर एरिया में जा जो भी यहां से कावड लेके गुजरेगा उनके लिए वेवस्ता है उनको खाना पानी मुष्ट में दिया जाता है सेवा के तोर पर सान आगया सर पे दोस्तों उस स्कूल वैन में बच्चे हैं वह बच्चे मुझे देख रहे हैं कि यह भाईया कर क्या रहे हैं चलो देखते हैं वैन के पास ले जा के देखता हूं बच्चों का रियक्शन बच्चे आपको शाइद दिख रहे होंगे वैन के अंदर बच्चे जा रहे हैं अभी मैं इनको हाई करने वालों देखते हैं क्या रियक्शना आता है बच्चे लेखते हैं रहे हैं आता है अपकों के रहे हैं बच्चे रहे हैं एक ważne बच्चे कुणना अबच्चे रहे हैं आता है कर दो कर दो कर वाने के बाद में आगे निकलूंगा और नेचर कॉल ने दे दिया धस्तक लगू संगा से में मुक्त भी हो जाओंगा और बाइक का करवा लूँगा पॉलूशन भी सब मिलते हैं पॉलूशन करवाने के बाद दोस्तों यहां खड़े-खड़े हो गए 10 मिनट पॉलूशन वाला कोई आई नहीं रहा है तो मैं बीना पॉलूशन के ही आगे जा रहा हू चलते हैं सोगे हमारा पॉलूशन है कि मैं फटा फटा इसको रख लेता हूं और आगे चलता हूं अल्रेटी बहुत ज्यादा रेट हो गया हूं व्लॉक के चक्कर में जहां मुझे लगबग साड़ी 11 बज़े पहुच जाना चाहिए साड़ी 12 बज़े तक मैं पहुचने व लोग पावड को लेकर आइधिंग कल शिवरात्री इसलिए जल वगर लेके जा रहे हैं सब लोग अपने इस्थान पर वहां पर अपने करेंगे तो इसलिए ज्यादा बीड़ा और ज्यादा टाइम की लग रहा है यह देखिए कोई बाइक पर कावड लेके जा रहा है क्योंकि कल महा सीवरात्री है और सभी कावडी शिवलिंग पर जल अरुपित करेंगे यह शर्दा है हमारे हिंदू रिति निवाज में बोले जो हमारे संक्रभवें जो हमारे आराद्य देव हैं उनका कल राइस बहुत ही उस्सा पुर्वक माहोल है यहाँ पर आनंद में हो रहा है और सित भक्ति में होकर अपने अपने इस्तान में प्रस्तान करते हुए अड़वा से जल बरकर कोई टीजे में और अपनी गाड़ीो यह है भारत, यह है संस्क्रिती, कावड के टाइम पे जब कावडिया रास्तों से गुजरते तो रास्तों में कई मुस्लिम बहूल एरिया भी आते हैं, तो ऐसा नहीं है कि जैसे हम न्यूज में देखते हैं, और हर जगा देखते हैं कि लड़ाई जगड़ा आपस में मार सांपर बिठाना उनको भोजन कराना उनको पानी पिलाना केले देना फूट देना हो ।्क सांळिंर सब किलिसाम तक की विवस्ता करते हैं, कर दी जाते ACTU संच्रिती है आपस में आपसी सोहार्च विकार कर ले ये वह थोड़ा सा भिगरता जनू पर लेकिन खराब नहीं रहे हैं आप्ट बटाने के लिए बहुत कुछ है बोलने के बहुत कुछ है लेकिन थोड़ा सा मुझे अपने उपर काभू करना पड़ेगा पहाणे हैं रास्तरूका और दिखो पहाणे बैद है संने इब कर आजै आए दोस्तों साहने पहाड पहाड के खुले वियू है यह आप देखिए पहाड को आप जाइस में फाइनली पहुच गया हूं अपनी डेस्टिनेशन पर अभी मुझे होटल सर्च करना है होटल सर्च करने के बाद में होटल के अंदर इन होकर चेक इन करके फिर आप से बात करता हूं कि बैटे नहीं है बिल्कुल भी अंकल जंडा चोग कहां पर है अगले चोड़ाय से उल्टे आपको अच्छा जन्यवाद यास अगले चोड़ाय पर हमारी डेस्टिनेशन है दोस तो यह यहां का फेमिस चोग है जंडा चौक का आजाता इसको और यह कोड़वार के मार्केट है मार्केट है अभी मैं यहां पर होटल को कॉल करने वाला हूं और फिर देखते कि भी देर लगती है यहां से बैटरी बहुत ही कम है तो होटल पहुंचने के बाद होटल में च और अभी मैं अपना पर्स वागरा प्रिक कर लेता हूं दैन चलता हूं मार्केट वापस खाना खाने के लिए तब तक के लिए स्टेश टूर्ण मैं आया था अपना होटल पर्स कोपिक करके खाना खाने के लिए लेकिन मैं खाना खाने नहीं गया क्योंकि होटल में आते ही मुझे थकान होने लगी तो थोड़ी दिर मैं रेश करने लगा और थोड़ा सर भी दर था तो थोड़ा मैंने रेश कर लिया और अभी सरदर फिर मैं आपको डायेट मिलूगा होटल के अंदर मिलते हैं मैं वापस खाना खाकर और बच चुके हैं आठ अब मुझे बहुत ही जादा धाकान और मैं आप जाता हूँ सोग अब इसके बाद सुबह ही हमारी मुलाकात होगी तब तक के लिए गुड़नाइट गुड़नें दोस्तों बच चुके हैं साड़े साथ और बच चुका हूँ अभी मैं कुछ असेंचल चीजे लेने के लिए बाहर जाओगा मार्केट में और वो चीजे लाने के बाद फिर मैं फ्रेश हो जाओगा और फ्रेश होने के बाद मैं करूँगा रूम से चेक आउट तो चलते हैं बाहर अशेचल चीजे को परचेस करने के लिए तो गाइस यह है यहां का बस्टॉप और यहां से आगे है जंडा चौक और जंडा चौक के बैक साइड में है अपना यह होटल होटल का मैं टोर आपना होटल का आपको करवाने जा रहा हूं तो बने रही है वीडियो के साथ मैं करवाता हूं आपको होटल का टूर है तो गाइस यह है होटल की एंट्री देखिए यहां पर कितना स्पेस है एंट्री में और आप यहां पर अपनी गाड़ी भी पार्क कर सकते हैं मेरी यह बुलट यहां क्यों यह मैंने और यह होटल भारत भूमी अब देखिए आप इसको गो आई भी वो और मेक माई ट्रीप से भी इसकी बुकिंग करवा सकते हैं चलिए होटल के अंदर यह होटल का रिसेप्शन और रिसेप्शन से उपर है सीड़ियां यहां से हम अपने रूम के लिए एंट्री करते हैं मुझे सेकंड फ्लोर में रूम मिला है यह है सेकंड फ्लोर और यहां पर कुछ मिल जाता है वेटिंग एरिया सोफा एंड टेबल और यह है लाइन से रूम और दोनों तरफ रूम से बड़ा हिंडी टेंट क्लीन होटल है और इस होटल का लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा यह है मेरा रूम रूम नंबर 209 और मैं कर लेता हूँ रूम को आपन और चलते हैं रूम के अंदर और चलते हैं रूम के अंदर करवाता हूँ आपको रूम का टूर गैस यहां दिया हूँ है डबल बर्ट किंग साइज और यहां पर आपको मिल जाता है वाट्रोब और वाट्रोब के साथ अटेच ड्रेसिंग भी है और बैट के साइड में है साइड टेबल और साइड टेबल में आपको मिल जाते हैं साइड टेबल के उपर मिल जाता है यह इंटर कॉम यहां से आप कॉल करके कुछ भी सर्वि यह तीवी यूनिट यहां पर आपकुछ समाह रख सकते हैं आपको सेट आप बॉक्स भी लगा हुआ मिल जाता है कुछ देखना चाहते हैं देख सकते हैं यह सी भी लगा हुआ है और यह है यहां के बाहर का व्यू मैं आपको दिखा पा रहा हूं और नीचे कड़ी है हमारी बॉलट और यह साथ में है अटेच पाथ रूम आपको मिल जाते हैं वेस्टन सीट एंड घीजर गरम पाद नहीं आप अनी तैम दे सकते हैं आपको वाश्विस्टर मिल जागा एक तम सो गाइस बड़ा ही नीट अन क्लीन हरूम मिला है और बड़ा ही नीट अन क्लीन होटल है मैं इसको फाइफ स्टार देने वाला हूं और यह फाइफ स्टार होटल भी है सो आप इसको में ट्रिप और गो आई भी वह से बुकिंग कर सकते हैं अरूंड फोर्टीन हंडर्ड पर डे बारा दुपैर बारा से अगले दिन दुपैर बारा जो तक की चार्ज आती है वि चेक आउट सो होब आपको इस व्लॉग के अंदर आ रहा होगा मजा मजा आ रहा है तो कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे बहुत ज्याजा शेयर इस एरिये का व्लॉग होता है खतम अभी मैं आपसे चेक आउट करने के बाद आगे निकलूंगा तब तक के लिए बने आगे ऺडियो के साथ स्टेटीए मन्स और जाड़ आइस है सिध्वली मंदिर को अध्या जो मैंना भी आपको दिखाया उपर होटल से निकलने के बाद शिद्वली मंदिर में आया था तो यहां का वियू देखिए बहुत है हाइट पर यह सिद्वली मंदिर है बहुत ही प्राशिन मंदिर है श्री हनुमान जी का मंदिर है यहां पर सारी मुरादे पूरी होते हैं और इस मंदिर की खासेत हैं यहां पर यहां पर जिनकी मुराद पूरी होती है वो लंगर करवात है और लंगर के लिए मही नय तक वेट रहोते हैले मैंगर कोटेट्स दूश। तो इतने माननलता है इस मंदिर की और अगर आपको जाना है तो विकीपीडिया गूगल पर आप सखलें को। बहुत इशांदाद और बहुत ही अच्छा मंजिरा, आप कभी जाएं तो जबी विजिट करें प्दगों कारिपह कि ए सकती मैं सकती है थिक कि आप की मिली अच्छा में पृत्छा मीरी ि करते बहुत है थे गुल स्थेर आप sitä ट्री Joint कर दो हमने कर लिए होटल से चेक आउट और अभी मैंने फाइंड किया कि हरीदवार यहां से सिर्फ डेट गंटे की दूरी पर है 65 किलोमेटर से यहां से तो माहा से रातरी भी है तो मैं यहां से हरीदवार की तरफ निकलूंगा ट्युकि इतनी दूर आये और गंगा जी के सुनान हमां पास में हो और हम सुनान करके ना जाए तो ऐसा तो हो नहीं सकता तो चलते हैं हाहिदवार की तरफ शिर्फ लगएगा देडर गंटा और करते हैं गंगाजी में सुनान तो हर हर महादेव लेप सार्ट गाइस चलते हैं गंगाजी के दर्सन के लिए है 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 इस निकल चले हैं यहां से छोड़ कर हम हरीदवार की तरफ और बहुत ही जादा फ्रेश फील हो रहा है बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है है सो वीडियो में बने रहने के लिए धतेवाद और बने रही हो एंड तक और करते रहिए मेरे वीडियो को लाइक और कर दीजिए शेयर ज्यादा से ज्यादा और जो लोग चैनल पर नहीं है कर दीजिए सब्सक्राइब मिलते हैं हरीदवार के अंदर हरीदवार रहा है सिर्फ दस किलो मेटर और मैं दो बश्कर पांच मिलेट तक पाउज आंगा हरीदवार तो देखते हैं कब तक पोस्तों हरीदवार में कैसा लगता है क्या क्या होता है रहे एक हरीदवार के अंदर बने रही है वीडियो के अंदर आने वाला है बहुत जादा मज़ाद करने वाले हो आप गन्गाजी के दरशन देखो सामने कर नज़ारा देखो पहाड़कार और हम पहारों तेक बीच में सुमाने वाले हैं जैसे लग रहा है और बहुत इस्वाना सा सफर है ये कदर पन मनने से बसाले कर्चे एक कर्म अच्छे बच्पन नदर प्राओं आरो विजूर तुम को सितारों मेले चले दिल जूँ जाले ऐसे झालें भ både हैो इसे है जाले है गाइस पहुच चुका हूं चंडी देवी ये फीशे की तरफ उपर चंडी देवी माता मंदिर है और अभी मैं इस रूट से नीचे जाने वालों और नीचे जाकर फिर हरिद्वार के लिए राइट लेना पड़े होगा आज देखते रही है बने रही है वीडे के साथ गाइस ये आगिया है चंडी देवी माता मंदिर जाने के लिए फूल मैं चंडी देवी माता मंदरी की तरफ से आ रहा हूं और ये जा रहा है रास्ता हरिद्वार की तरफ ये लगबग एक से डेट किलोमेटर का ये फुल है दीचे गंगा माता बहती है और हम इस कुल को करते हैं क्रॉस और फिर लगबग दस से पंदा मिंट पे मैं हर्की पोरी तक पहुच जाओंगा इस नंसरी अंदर है वह announcements जाए फौन साथ लैने वाले वाले बंद मधीर है वह सामिंट जाए दघीजिक दंबर इंट जाए ज्यास कीजिए गंगा जी के दर्सन कीए आई हम तो कि यह देखे गाइस गंगा जी के बहुत ही अच्छे दर्शन में आपको करवाने वाले हैं बने रही है वीडियो में बहुत ही आनन्द और मज़ा आने वाला है इस वीडिये के अंदर तो मिलते हैं तो यह जिए में यार हय तो मुटएन में युड़ दिर सके वाला है वाला ही आनन्द गलशन और मालै्न भी अउंगाया के अंदर अभी के अर्छले में का नियो में म्मटा प्या सके के अंदर जह ही आनन्द के तो ही में फिर कि अर कि पोड़ी बेजाने के लिए हर्की पोड़ी के लिए हर्की पोड़ी यह को हुआ कि यहां से हो रहे हैं मैं हर्की पोड़ी के लिए एंटर और दिखाते हैं आपको गंगाजी के द्रसन आज शिवरात्री है तो लगबक दस दिन तक नहां पर मेला लगा हुआ था लोग बाग दूर दूर से आ रहे थे गंगाजी से जल बरने के लिए और वो सामने देखो मंसा देवी मंदिर उपर यहां से कैनी पर्चेस करके गंगाजल भरके आप अपने घर ले जा सकते हैं मैंने अपनी गाड़ी लगा दी है पार्किंग के अंदर और गंगाजी में सनान करके फिर वापस चलेंगे घर पर अपने कि अधिया है कि यह देखें गाइस बहुत ही ज्यादा भीड है मेला लगा हुआ है आप खाना खा सकते हैं ठाली के साथ सुह आपे खाना मिल जाएगा बहुत से लोग आए हुए यह है मा गंगा जी के जलसंत और उतर वो जो घंटा गार है वहाँ पे है हर्की पेड़ी तो चलते हैं हर्की पेड़ी की तरफ कि अधिया पूरा है वहां देखो गाइस यह जो घाट है यह हर्की पेड़ी का घाट है वहां से लेके वहां तक और वो जो आप देख रहे हैं वापे स्टैप सा बना हुआ लोग तो बढ़ते हैं हर्की बेड़ी की तरफ या इस देखो कराउड देखो मजाई आ जाता है मैं दो गंटे सफर करके इसलिए आया हूँ कि मुझे यहां का आनंद लेना था और आप देख रहे हैं के तनी भीड हो रही है यहां पर तो मुझे लगा ही था कि यहां पर बहुत अच्छा काउंड मिलेगा बोक पर उूब को दोकी मिलेकं के नियूटर वूब दोकि मुझे व्लोग अभी यहां करना वाला हूँ सनांघ गंगाजी जो भी हमने देख रहे हैं कैमरा के अंदर हलो हलो करके जा जबए है तो देखते हैं हम भी करने सब्सक्राइब बिखाएर दिखाता हूं, आप रखाया इस वाले सनात गंगाजी के, और गंगाजी हो सका तो जल भी भर के लेके जाएंगे. वाइस यहां पर बैंड बाज भाज़ा भी बज़ रहा है तो देखो आप मैं आपको जा की दिखाता हूं दिखाता हूँ आपको जाकी देद लियता जी सुभाज चंद्र बोश्क की परतिमा और बैंड वाजा बजरा और जाकी का अनन्द लेते हुए लोग बाग और सारे लोग खड़े हैं जाकी को देखर के लिए अब ही जुकी हुई है जाकी और अब अन्दर की तरफ जाकी निकल रही है यह सारे जाद ठीजे वगरा अब है जाकी तो गजोड़ा है ले मैं भी चलता हूँ तो चनान करके फिट निकलते हैं डेली की तवक्ता जाकी तो चनान करने से पहले अपने सामान के पास अपने साती को बैठा कर भी मागंग्या में शिनान करें यह जो इस्टील के रूम बने हुए यहां पर लेडीज स्कूरा कर सकते हैं यह कोघा अगर जाते हैं यह वे गाट कि तरफ लेकिन मूझे कुछ लेना है और कुछ से लोग आते हैं और यह लोग आये हैं यहां पर अस्तियों को प्रवाहित रहता है और अगी हम चलते हैं प्रणान करने के बाद कर देखें कि यह है में गाट यह की पोड़ी है सारी और जितने भी सरदालू आते हैं यहां पर सब्सक्राइब करते हैं और वह जो आप देख रहें यहां पर राथ की शान को आरती होती है अगर यहां पर यतरे भी यह पंडित बैठे होते हैं जो हमारे शान पीडियो तक हो पीडीत और लोगों की जनम कुंडलिया होती है वह हमारे पुर्कों की यहां पर मिल जाएगी है लोगे यह करनागी यह गंग्या मा अमंधिर प्राचिन मंदिर है यहां से उपर की तरफ मंसादेवी जाने के लिए रास्ता है और यह सारे होटल से यहां पर आप खाना आप सुखते हैं अच्छा इस वास को मैं आई सुख्छू हूं नजले के दोच काया हूं Angels यह मैं आज गया हूं हरीदवार और देखो में था को ड़ाइत से दिल्ली जाना था लेकिन मैं आया हूं अजिद्वार दो गंटे लेगे मां के को अगया से यहां आने के लिए लेकिन एज श्रीव रात्री है तो दर्षन करके गंगाए माता के अब यु Integration करके फिर य९ुद रहोगा तो आप भी कर लीए दर्षन तो चलिए दोस्तों मैं भी कर लेता हूँ स्नान और स्नान करने के बाद आपको मिलता हूँ तब तक कहीलिए लगाता हूँ video झाल झाल है आप दोस्तो हमने करले हैं आप बोतल में जल बर्ड़ के चल्य एतने हैं अपने घर अब बहु बोला इस बोतल बर्ड़ के लिख जन जाता निया अंदर आप दोस्तों जल अपने बर्ली आ है अब जल भर के अंद चल रहे हैं कुछ खाते हैं भूक लग रही है सुबा से कुछ खाया रही है और खाना खाने के बाद फिर से हम चलते डेली की तरफ जाने का मन नहीं हो रहा है तो यह बांग का परशाद मिन रहा है यह आपर दो जोएंगे की छोड़ का सारी तक रात्विया बॉतेंगे से ने के लिए भोले नाथ की शादी तो यह दो आपनी हागोरा महीं आपको वह रही है जहाँ पर बुटेर बीकर्वाद करें आयों, परिकाषा नोली। जोलेश नादी टेर आनित दोली। फरिकाषी नादी, विल्गाद नादी... जोली आदी, जोली जोली। कर दोस्तों मैंने लंच में कर लिया और मैंने जल भी बांद लिया है बाइक पे और अब मैं चल रहा हूं देली के तरफ सो यह व्लोग होता है अठाइक हि सो मच व्लॉक में बने रहने के लिए और जादे से जादे इस बलोग को शेयर करें मेरे चैनल को शेयर करें वीडियो को लाइक करें जो लोग चैनल को नए है चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेट्ट व्लोग में तब तक के लिए स्टेटी उड़ी हुआ तक के काम चैटी उड़ी हुआिए सेंट तौ ही एळल, तक कि बभी धुआैं तेक। कि आरी थे में तक कि वैए समय हुआं पालते हैं कि भ só chef अपक तक के आर लाटesz distur fragr स nhë कि वैए सेंटी वैश करकि और दो फमसौन कि तक की खालते हैं झाल, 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 झाल